अक्सर लोगों के मुंह में छाले निकल आते हैं। अगर समय रहते इनका इलाज ना किया जाए तो ये परेशानी और भी बढ़ा सकते हैं। परेशानी बढ़ने से खाना खाने, पानी पीने में बहुत दिक्कत होती है। इससे छुटकारा पाने के लिए लोग कई प्रकार की दवाइयों का इस्तेमाल भी करते हैं, मगर इससे कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो friends, ऐसे में कुछ घरेलू नुस्खे जो हम आपको बताने जा रहे हैं, जो आपके मुंह और जीभ के छालों से राहत दिलाएगा। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि हमारी नई नई वीडियो आपको बराबर मिलती रहे। पहला उपाय है friends, दो तीन लहसुन की कलियां ले लें, इनका पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट को छाले वाली जगह पर लगाएं। थोड़े समय के बाद ठंडे पानी से कुल्ला कर लें। इस तरह आसानी से छालों से निजात पा सकते हैं। छालों पर ठंडी चीज़ लगाने से भी बहुत जल्दी फ़ायदा होता है, इसलिए बर्फ़ को छालों पर रगड़ें। दिन में ऐसा चार पांच बार करें, इससे छालों में काफ़ी राहत मिलेगी। तीसरा उपाय है friends, दूध। दूध में कैल्शियम पाया जाता है जो छालों को ठीक करने में सहायक होता है। ठंडे दूध में रुई को भिगोकर छालों पर लगाने से आपके छाले एक ही दिन में ठीक हो जाएंगे। चौथा उपाय है, मुंह और जीभ के छालों से छुटकारा पाने के लिए रात को सोने से पहले देसी घी को छालों पर लगाएं। घी लगाने से सुबह तक छाले बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। पांचवा उपाय है friends, हल्दी। हल्दी भी छालों से राहत दिलाने में काफ़ी मददगार है। रोज़ाना सुबह शाम हल्दी वाले पानी से गरारे करने से भी छाले जल्दी ठीक हो जाते हैं और दर्द भी नहीं रहता है। छठा उपाय छालों के लिए रामबाण है। अमरूद के पत्तों को चबाने से मुंह और जीभ के छाले ठीक हो जाते हैं, लेकिन अगर आप हमेशा के लिए छालों से राहत पाना चाहते हैं तो अमरूद के पत्तों में कत्था मिलाकर चबाने से दो तीन बार में ही छाले सही हो जाते हैं और फिर कभी नहीं निकलते। तो friends, ये थे छालों के लिए घरेलू उपाय। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ।